गामिन इलाकों को मुख्यमारगों से जोडने और विकास की रफ्तार गाउं तक पहुचाने की इरादे से शुरू की गई प्रदाहन मंतरी ग्राम सडक योजना के बहतर परिणाम नजर आने लगे हैं पेशे सिवनी जिले से हमारी यह ग्राउंड रिपोर्ट सिवनी जिले में प्रदाहन मंतरी ग्राम सडक योजना से ग्रामिन जीवन कई प्रकार की सुविधाएं आ गई है पहले कच्ची सडक होने से ग्रामिनों को कई प्रकार की परिशानियों का सामना करना पड़ता था लोगों को आवागमन में परिशानी होती थी, वहीं बच्चे स्कूल नहीं जा पाते थे खासकर बरसात के दिनों में लोगों को काफी तकलीफ होती थी लेकिन अब सडके बन जाने से ग्रामिन जन जीवन सरल हो गया है ग्रामिन बताते हैं कि पहले गाउं तक स्वास्त सुविधाएं उपलब्द होना टेरी खीर हुआ करती थी लेकिन अब गाउं तक एम्बूलन्स आराम से पहुँच जाती है बच्चे भी आसानी से स्कूल जाने लगे हैं वहीं ग्रामिन ब्यापार को भी सडकों से नई गति में रही है वहाँ आने जाने के मामले में लेने तो जो विबस्ताएं हम लोगों को मिली है सडक बन जाने से वो सरकायर की बहुत बड़ी देन है बहुत बड़ी उपलब्दी है कभी कभी हम आज कर दोर अला के पहले हम साइकिल से आते थे इसके बाद जब से ये रोट बनी हुई है तब तो लगबग यहां अपने आने जाने में आट साथ गाओं के लोगों को लाभान भी थो रहे हैं और यहां से जो केकड़ा तक जो मार गहें वो इतनी सुविदाय हो गई है कि हमको अब परिसाने नाम की कोई चीज नहीं आधी रात को यदि किसी की तवियत खराब हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं रहती पांच मिनट दस मिनट में यहां साधन पहुंच जाता है हमने यहां रूट दानमंति जोट सरक योजना के अंदर गजन चुकी है इसमें हम लोग बहुत सुद्धा जनक महसूस कर रहे हैं वीधल आना पड़ता था यदा नदीनक जाना पड़ता था इसलिए अ तो बहुत सुद्धा हुगी गाड़ी जाने लगी। तो इहां से बहुत सभूलियोत है दिक्कत ही नहीं है तो कुई दिक्कत नहीं